तो जी राम राम नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका दोस्त Rohit Lamba और जी उम्मीद आप सभी लोग अच्छे होंगे। भाई आप सभी लोग डिमांड कर रहे थे कि भाई amanbaisla जी के घर पे जाके आओ और उनको सांत्वना दे के आओ, घर वालों का ढांढस बंधा के आओ, उनके घर पर जाओ आप। तो आप सभी की डिमांड पर, जो हमारा भाईचारा है उसकी डिमांड पर भाई मैं amanbaisla जी के घर पे आया हूँ और उनकी मम्मी जी मेरे साथ हैं। और भाई ज़्यादा से क्वेश्चन हम नहीं पूछेंगे क्योंकि पहले ही ज़्यादा बहुत परेशान है, आप स्थिति समझ सकते हैं कि इकलौता चिराग अगर बुझ जाए घर का तो उसके बाद क्या होता है, ये बातें आप बखूबी जानते हो। तो हम छोटे से थोड़े से क्वेश्चन आंटी से करेंगे। आंटी, जांच किस तरह से हो रही है, अब कुछ डेवलपमेंट है कि इसमें पुलिस कुछ साथ दे रही है?
नहीं दे रही भाई, बिल्कुल भी कोई साथ नहीं दे रही है। अभी तक हमारे पास कोई पुलिस नहीं आई है, हमें कोई हेल्प नहीं मिली है पुलिस की।
एफआईआर रजिस्टर हो चुकी है लेकिन फिर भी गिरफ्तार नहीं किया उन्होंने।
हमें बता दिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया और उसके बाद आप लोगों को पता है कि वो छोड़ दिए गए हैं।
हम्म, तो आगे आप किस तरह की जांच चाहते हैं इसमें?
मैं जाँच चाहती हूँ बेटा जल्दी से जल्दी मेरे बच्चे को इंसाफ मिले और ऐसे लोगों को फांसी पे चढ़ा दिया जाए। जो बच्चा बेकसूर था वो चला गया, उसके माँ बाप आज बैठ के रो रहे हैं घर में और वो खुले आम घूम रहे हैं। मेरी तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के कि मेरे बेटे को इंसाफ दिलाओ और ऐसों को फांसी दिलाओ। आज मेरा घर ख़राब हुआ है, कल कितने परिवारों का घर, कितने बच्चे बर्बाद हो जाएंगे।
जी आंटी, अमन बता रहे थे वीडियो में जब हमने देखा अमन भाई की कि एक डेढ़ साल से बता रहे थे कि वो प्रेशर में थे, तो ऐसा आप लोगों को कभी नहीं लगा कि मतलब ये प्रेशर में है, कुछ ऐसा है, इसके साथ ऐसी चीज़ें हो रही हैं?
ये अभी आठ दस महीने से बता रहे हैं, जो हमने इसमें देखा है वीडियो में ही हमें पता चला है।
जी, वीडियो में जब आता है
बच्चे का फेस ऐसा रहता था, पर हमने कई बार इससे पूछने की कोशिश करी तो उसने हमें ऐसा कुछ नहीं बताया। तो मतलब वो तो दिख ही रही है अब उसके फेस से कि भाई उसको किस तरीके से वो करा जा रहा था। अब वो अपनी इज्जत के लिए बच्चा नहीं बोला है या जो भी कुछ है, डिप्रेशन में इतना ला दिया इन्होंने या उसको इतना टॉर्चर करा गया कि बेटा भाई तू अपने घर ही मत बताना।
जी।
यही रीज़न रहे भाई, बाकी आप लोग वीडियो में देख लेना। मैं ऐसी स्थिति में नहीं हूँ कि मैं कुछ बोल पाऊँ।
जी जी तो भाई ये amanbaisla की मम्मी है और इनसे हम ज़्यादा से क्वेश्चन नहीं पूछ सकते क्योंकि भाई स्थिति आप समझ सकते हैं अभी। और जो कार्रवाई हो रही है वो आप लोगों को दिख ही रही है। पुलिस ने एफआईआर ज़रूर रजिस्टर करी लेकिन उसके बाद अरेस्ट करके और छोड़ दिया गया। इन्वेस्टिगेशन चल रही है, यही कहना है पुलिस का। लेकिन आंटी बता रही थी कि जहाँ पे जो जगह थी जहाँ पे सुसाइड किया गया है वहाँ पे भी शायद पुलिस नहीं गई अभी तक, तो वहाँ से जाकर भी सबूत नहीं उठाए गए हैं। तो ये हमारे सिस्टम को ही देखना चाहिए कि भाई आपके सामने नहीं आई अभी तक।
हमारे सामने तो नहीं आई थी पुलिस।
तो भाई ये चीज़ भी अभी नहीं पता कि वहाँ पे गई है पुलिस या नहीं गई है। तो ये चीज़ें हमारे सिस्टम को देखनी चाहिए कि ऐसे केस हो जाते हैं, फिर सिस्टम पर ही सवाल उठेंगे। कई बार कहते हैं कि पुलिस काम करती है लेकिन सवाल उठाए जाते हैं।
हमारे जाने के बाद आई हो पुलिस तो हमें नहीं पता, पर हमारे सामने पुलिस नहीं आई है।
जी। हम्म। आपके सामने वहाँ पे पुलिस नहीं आई और आपके घर पे आंटी आई?
नहीं, हमारे सामने नहीं हमारे घर भी नहीं आई है।
घर पे भी नहीं आई पुलिस और वहाँ पे भी नहीं आई।
नहीं, हमारे पास नहीं आई, नहीं।
तो भाई आप देख सकते हैं आंटी जो बता रही हैं अभी तक पुलिस ही पुलिस ही नहीं आई यहाँ तक और एक हफ्ते से ऊपर हो चुका है, फिर भी पुलिस नहीं आई। एफआईआर रजिस्टर करने के लिए या कुछ पूछने के लिए, पूछताछ के लिए कोई भी स्टेप अभी तक नहीं उठाया गया है, जैसा परिवार में बता रहा है। और भाई इकलौता जी एफआईआर दर्ज हो गया आंटी, एफआईआर दर्ज पूछताछ के लिए।
एफआईआर तो दर्ज हो गई है ना। हाँ, पर दुनिया सब लोगों के सामने अरेस्ट कर लिया गया है उनको और फिर रात को ही उनको छोड़ दिया गया है।
जी। जी एक ऑडियो वायरल हुआ था भाई जिसमें छोड़ने की बातें हो रही थी एसआई के साथ कि छोड़ रहे हैं उसको, वो ऑडियो भी वायरल हुआ था सोशल मीडिया पे। तो काफ़ी सारे वीडियो इस विषय में चल रहे हैं सोशल मीडिया पे, काफ़ी सारी आवाज़ें उठाई जा रही हैं, जो पूरा भाईचारा है, सभी लोग मिल आप देख रहे हैं सारी चीज़ें। यार मैं जब यहाँ पे आया तो बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, बहुत परेशान हैं और रो रहे हैं भी लिख रहे हैं, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है। ये बोल रहे हैं कि कोई सुन ही नहीं रहा, कहाँ पे जाएँ। भाई इंडिया वास्तविकता में ऐसा ही देश है जहाँ पे सुनी नहीं जाती बातें। तो यहाँ पे बैठे हैं लोग काफ़ी, तो इनसे बात करने की कोशिश, चलो अभी ऐसी स्थिति में नहीं है ये। उसके बाद भाई यही सारी चीज़ें हैं, पापा अमन के यहाँ पे हैं नहीं, उनसे बात करवाता मैं। लेकिन ये है भाई, ये रिक्वेस्ट है कि अमन भाई को इंसाफ ज़रूर मिलना चाहिए और जहाँ तक हो सके आप कोशिश करें, और आगे भी अगर ज़रूरत पड़ती है तो इकट्ठे ज़रूर हों, जैसे हमने एक बार ताकत दिखाई थी वैसी ताकत एक बार फिर से दिखाएं और अमन भाई के इंसाफ के लिए ज़रूर इस मुहिम में जुड़े भाई, क्योंकि आज अमन भाई के साथ हुआ है, कल मेरे साथ हो सकता है, आपके साथ भी हो सकता है, किसी घर घर में भी हो सकता है। तो ये ज़रूर ध्यान रखें आप और कमेंट बॉक्स में बता दें भाई। और बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी मैं कुछ।